भोजपुर चेंबर ऑफ कॉमर्स और आरा व्यवसायी संघ के द्वारा लगातार ज़रूरतमंद लोगों के बीच ज़रूरत की सामग्री पहुंचाया जा रहा है और इस कार्य में अब शहर के बड़े बड़े व्यवसायी अपना सहयोग दे रहे हैं और इस कार्य में और जो लोग जुड़े हुए हैं, यहाँ जो काम करने वाले लोग हैं वो रात दिन यहाँ पर काम कर रहे हैं। कोई आलू पैक कर रहा है तो कोई यहाँ पर आटा पैक कर रहा है। हम इन लोगों से बात करेंगे कि ये किस के माध्यम से कर रहे हैं और क्या सोच कर कर रहे हैं। पहले बताया जाए, आप लोग यहाँ आटा पैक कब से, कितने दिन से कर रहे हैं?
और दस रोज हो गया।
क्या सोच के आप लोग यहाँ पैक करते हैं?
लॉकडाउन के अंदर में हम लोग भोजपुर चैम्बियर के आपके तरफ़ से कॉमर्स के तरफ़ से हम लोग हैं।
मतलब कि ज़रूरतमंदों की सेवा में।
जनमंतों के सेवा में हम लोग जो है लगा हुए हैं कि जो बेरोजगार है जो काम जिसको रुक गया है उसको अन्न पहुँचा और खाना संजय पांडे।
क्या नाम है आपका? देखिए, ये थे संजय पांडे जो कि बता रहे हैं कि यहाँ दस दिन से ये लोग लगातार जो खाद्य सामग्री है उसका पैकिंग कर रहे हैं, क्योंकि जो ज़रूरतमंद है उनके पास से पहुँच सके। आइए और लोगों से हम यहाँ बात करते हैं। क्या कहेंगे यहाँ जो ज़रूरतमंद लोगों के बीच सामग्री पैक करके कितना खुशी मिलता है?
बहुत हम लोग को बहुत बीच में खुशी मिलता है हम लोग मिलकर काम कर रहे हैं।
तो कि, कितना दिन से आप यहाँ पर काम कर रहे हैं?
हम तो सर आज आए हैं।
ये देखिए, ये पहले दस दिन से लोग काम करते हैं और धीरे धीरे यहाँ पर लोग जुड़ रहे हैं, क्योंकि हमने शुरुआती दिन में भी दिखलाया था कि खाद्य सामग्री जो था पूरा भरा हुआ था, बीच में खाली भी हुआ, लगातार चौदह दिन का स्टॉक शुरुआती दौर में दिया गया है। अब धीरे धीरे जो है आ, अब पाँच दिन का स्टॉक लोगों को दिया जा रहा है। और ये देखिए आटा यहाँ पर रखा हुआ है और ये जो कैरी बैग में है सारा सामग्री पैक कर दिया गया है। आइए यहाँ पर कुछ शख्स जो हैं वो दाल यहाँ पैक कर रहे हैं। कितना दाल आप लोग यहाँ इसमें भर रहे हैं?
एक के जी जी।
एक के जी। कितना खुशी मिल रहा है आप लोग यहाँ पर कार्य कर रहे हैं, क्या कहेंगे?
बहुत बहुत खुशी मिल रहा है कि हम लोग किसी का काम आ रहे हैं।
यानी मानव सेवा का धर्म निभा रहे हैं आप लोग।
जी।
क्या नाम है आपका?
जितेंद्र को शर्मा।
ये जितेंद्र कुमार शर्मा है जो मानव धर्म की सेवा को निभाते हुए। आइए हम यहाँ बात करते हैं एक शख्स से। सर थोड़ा सा इधर घूम जाया जाए, क्या क्या आप लोग पैकिंग में भर रहे हैं थोड़ा सा बता दिया जाए।
हम लोग सर पैकिंग में आटा, चावल, दाल, तेल, हल्दी, नमक, बिस्किट और आलू
यानी इतना सामग्री की पैकिंग किया जा रहा है।
पैकिंग किया जा रहा है।
तो आज से ये कैरी बैग आप लोग के लिए भी आ गया है।
जितने जी सर, हम लोग
तो आज कितना कुछ,
लगभग आज 400 पैकेट पैकिंग करके जाएगा।
तो ये आप लोग अपने मन से यहाँ कर सेवा करते हैं या कुछ,
हम लोग तो अपने अथी से करें भोजपुर कॉमर्स।
यानी भोजपुर चेंबर ऑफ कॉमर्स के द्वारा आप लोग यहाँ। सर आप कुछ कहेंगे?
मेरा नाम मनोज कुमार, भोजपुर भोजपुर चेंबर ऑफ कॉमर्स की तरफ से हम लोग दिन रात सेवा कर रहे हैं और मेरी कोशिश ये रहेगी कि तमाम उन घरों तक मेरी सामग्री पहुँचे जो भूखे हैं, जिनका किसी की तरह की कोई साधन नहीं है। और मैं आरा नगर वासियों एवं तमाम देशवासियों से मैं निवेदन करता हूँ कि आप घर में रहिए, सुरक्षित रहिए, सतर्क रहिए। जय हिंद, जय भारत।
ये देखिए जो लोग शख्स काम करने वाले, ये देखिए सा, सामग्री का जो है वो अंबार काफ़ी हमको लगता है कि यहाँ कम से कम हज़ार पैकेट ये तैयार है और ये ज़रूरतमंद लोगों को पहुँचाया जाएगा और पहुँचाया जा रहा है लगातार यहाँ पर। आइए सर, थोड़ा सर जो है
चौदह तारीख तक क्या व्यवस्था हम लोगों ने किया हुआ था निश्चित रूप से निश्चित रूप से हम लोगों ने चौदह तारीख की व्यवस्था की हुई थी। लेकिन हम लोगों का विचार अभी अगर मान लीजिए कि लॉकडाउन बढ़ता है तो एक बार पुनः हम लोग बैठेंगे, बैठ करके विचार करेंगे और विचार करके यदि आवश्यक हम लोग समझेंगे तो निश्चित रूप से आगे भी हम लोग इसको कंटिन्यू करना चाहेंगे।
अभी सर आप लोग लगातार पैकिंग कर रहे हैं, लगातार आपके यहाँ लोग जुड़ रहे हैं, कितने लोग अब धीरे धीरे इसमें, क्योंकि अब सर समय बढ़ जाएगा तो फिर लोगों की जो, जो आवश्यकता पड़ जाएगी जुड़ने की, क्योंकि एक सीमित संसाधन सबके पास होता है, तो संसाधनें बढ़ रही, ज़रूरतें बढ़ी तो लोग बढ़ रहे हैं कि नहीं बढ़े आपके संस्था में अभी?
नहीं, अभी तो संस्था में जब तक कि हम लोग मीटिंग नहीं करेंगे तब तक हम आप इसके ऊपर किसी प्रकार का जवाब देने में असमर्थ हैं कि साहब अभी इस कार्य मेंबर लोगों का क्या मूड बनेगा और उस हिसाब से तब हम लोग कोई निर्णय करेंगे।
अनाज वनाज मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है कुछ लोगों के द्वारा?
नहीं नहीं, सबसे बड़ी खुशी की बात हम लोगों को यही है कि पैसे से ज़्यादा लोग स्वेच्छा से व्यवसायी गण लोग जितने हैं सब लोग सदस्य भी हैं उसके अंदर, जो लोग स्वेच्छा से साहब अनाज वगैरह हम लोगों को उपलब्ध करा रहे हैं, जिससे हम लोगों को कार्य के संपादन में सहूलियत बहुत हो रही है।
सर शुरुआती दौर में स्टॉक था, बीच में कम हो गया था, फिर आज हमने देखा कि आपके यहाँ स्टॉक पूरा अवेलेबल है, तो ये यानी स्टॉक
हाँ, उस, उसका उसका मेन कारण है कि हम लोगों ने करीब सत्रह अठारह सौ पैकेट हम लोगों ने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया था और कल भी करीब दो तीन सौ पैकेट हम लोगों ने करीब 2080 पैकेट करीब हम लोग डिस्ट्रीब्यूट कर दिया था। लेकिन चूंकि और भी हम लोगों के पास आ गया तो उम्मीद है कि पाँच छः सौ पैकेट लगभग 800 करीब 800 पैकेट हम लोग और डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। चूँकि आ गया फंड आ गया है तो हम लोग और करेंगे। सामान।
तो ये व्यवसायियों और भोजपुर चैम्बर्स के पहल पर लगातार व्यवसायियों ने दिल खोल के जन सहयोग की भावना को लेकर लगातार प्रयास है कि जितने भी ज़रूरतमंद है उनके ज़रूरतों को पूरा किया जाए। और आज हमने देखा यहाँ पर फिर से जो गोदाम है पूरी तरीके से भरा हुआ है। जब तक लॉकडाउन चलता रहेगा चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स और व्यवसायी संघ के द्वारा इसी तरीके का लगातार प्रयास किया जाएगा ताकि उनकी ज़रूरतों को पूरा किया जा सके। सहयोगी गौरव के साथ धर्मेंद्र कुमार, ATN City news.